कथा अनुसार अलग-अलग पुराणूं में गनेश जी की जन्म कथा अलग-अलग है। लेकिन सर्व मान्दिता की अनुसार गनेश जी को पार्वती ने जन्म नहीं दिया। अपीतू उनके शरीर की रचना की। उस समय उनका मुख सामान्दिता। माता पार्वती के सनानागार में गनेश जी की रचना के बाद माता ने उनको घर की पहरेदारी कने का देश दिया। माता ने कहा कि जब तक वसनान कर रही हैं तब तक के लिए गनेश जी किसी को भी घर में प्रवेश ना करने दे। तभी द्वार पर भगवान शंकर आये और बोले, पुत्र यह मेरा घर है, मुझे प्रवेश करने दो। गनेश के रोकने पर प्रभू ने गनेश का सर धर से अलग कर दिया। गनेश को भूमी में नर्जेव पड़ा देख माता पार्वती व्याकुल हो थी। तब शेव को उनकी त्रोती का बोध हुआ और उन्होंने गनेश के धर पर गज का सर लगा दिया। तब ही से वे गजानन कहलाए। अंधकार को दूर करने के लिए परमपिता परमेश्वर का द्वार हमेशा अपने भक्तों के लिए खुला रहता है। प्रकाश के और हमारी इस यात्रा का हम शुवारब करने जा रहे हैं गनेश मंदिर के साथ। ओम शेगलेशाया नमा। देश के दक्षिन प्रांत में लगभग 10,000 आबादी वाले रोजबेल गाउं में प्रथम पुझे गनेश जी का एक अलोकिक मंदिर शीक गजानन मंदिर निर्मित हैं जो जवाहरला नहरू अस्पतार के समीप ही पाया जाता है मंदिर की चारों तरफ मक्मरी दोवा चाई हुई है इसकी सुंदर्ता बरहादी के लिए इसकी देख रेख होती रहती है यहां की स्वच्छता वो पवित्रता से यहां की देव्यता और भी बढ़ जाती है मानो नील गगन से समस्त देवी देवता शीक गजानन मंदिर की जलक पाने है तू ललाईत रहते है जाई देश देवा नाता जाकि पारवती पिता महादेवा एक दन्त दाया बन्त चार भुजा धार ओम एकदंताय विद्महे वक्रतुंदाय धीमही तन्नो दंती प्रचोदया अश्टविनायक गनपती का हर एक रूप आनंद दायक है ऐसी मान्यता है कि कोई भी कारी के शुवारम के लिए गनेश जी का नाम अभश्यस्मारन करना चाहिए ओम शी गनेशाय नमा इनका द्वार सब के लिए खुडा रहता है अस्पतार में काम करनेवारी डाक्टर, नर्स तथा समस्त भक्तगन गनपती से यहीं प्रार्थना करते हैं कि अपने कर्तवियों से वे कभी चुके नहीं गनेश जी दुख हरता सुख करता है ओ जयाची सर्वांगी सुन्दर उटिशिंदू राची कंथी धड़ के माण मुक्ता पड़ाची जय देव जय देव जय मंगल मुर्ती मंदिर की सदस्या श्रीमती देव्यानी नाज्या ने हमें बताया कि कई दशकों बाद गनपती की क्रेपास ही स्भाव्य मंदिर का निर्मान संपव हो पाया स्री गजानन आश्रम पहले रोजबेल के लेटो इडली में स्थीत थी स्री माराथी धर्विक सभा के नाम से ये एकोनी से साथ में सुरू हुआ था बहुत वर्सों तक हम वहां पर रहे लेकिन कुछ कारण बस हमें जगा बदलनी परी उसके बाद हम नर्मदार शिवालाई में गई नर्मदीश्वर शिवालाई रोजबेल में उसके बाद सरकार ने हमें यह जगा दी जब हमारा मंदीर कम अस्रम निर्मान हुआ 2007 से हम यहां पर है भारतिय धर्म और संस्कृति में भगवान गनेश जी सर्वप्रथम पूजिने और प्रार्थनिया है उनकी पूजा के बगैर कोई भी मंगल कार्य शुरू नहीं होता इनका हर एक रूप आनंद दायत है वे अग्रपुज्य गणों के इश्गणपती स्वस्तिक रूप में तथा प्रणों सरूप है उनके स्मरन मातर से ही संकट दूर होकर शांतिय और सम्रिथी आ जाती है वे एकदंद और चतुर बाहो है अपने चारों हाथों में वे ख्रमशह, पाश, अंकुष, मोदक, लड़ू तथा वर्मुद्रा धारन करते है गनेश जी को दूरवा के प्रती फिशेश लगाव है मूशक इनका वाहन है श्री गनेश पूजा अपने आप में बहुत ही मतवपूर्ण वा कल्यानकारी है चाहे वहाँ किसी कारी की सफल्टा के लिए हो या फिर चाहे किसी कामना पूर्थी के निवारण ही तु हो गनेश जी विद्या और बुद्धी की अधिश्ठाता देवता है तर्क वितर्क में उनका सानी कोई नहीं गनेश जी की आरादना करने से निश्चिती विध्यारतियों को विध्याप्राप्त होती है श्री गनेश निशकपटता, विवेक शिलता एवं निशककलंकता प्रदान करने वाले देवता है उनके ध्यान मात्त से व्यक्तियोजवल भविश्य की ओर अग्रसर होता है गणपदी विवेक शीलता की परिचायक है देवताओं के सिनापती स्वामी कार्थिके इनके जेश्ठ भराता है एक बार कार्थिके वो गनेश जी में होड लगी कि सबसे बुधिमान कौन? तब भगवान भुलीनाथ जी ने कहा कि जो पृतिवी के चक्कर लगाकर सबसे पहली लोड कराएगा वह बुधिमान वा प्तथम पुजनिया होगा लंबोदर तो भारी भर कम थे वाहन भी चुहा वह कार्थिके उत्तम वजन के थे और उनका वाहन मोर स्वामी कार्थिके चल पड़े गणेजी सोच में पड़ गए उन्होंने सोचा माता पिता ही चन्मदाता है तो इस सबसे महान वहीं हुए उन्हीं की परिक्रमा कर विखरे हो गए पुराणों के मता नुसार रिध्धी और सिध्धी उनकी दो पद्निया है एक अन्य कथानुसार रिशे व्यास ने गणेजी जी को महाभारत लिखने में उनकी सहायता की मांग की जिसे गणपती ने सहर्ष स्विकार किया यहां के आचारिय नगेंदर शर्मा जी से हमने बात की कशिशया है से हिस्त्ता में संतर्ष्ति पूजा संतर्ष्ति पूजा होती है रात हें किकी समय करे और लगगा उसमें कुछ समय वोसलों भते हैं कि तुहंटर्ड लोग होते हैं काभी लोग आते हैं एं उनकी उम्या बात्रक्ति प्श्चuyu महापरशा कि व्यूस्ता होती है, सभी भफ्वत्नों के लिए महाफरशा किनान दें। इस प्रकार से पुजा, गनिश्ची की पुजा होती है। गनिश्ची की पुजा हमारे जीवन में बहसे भी भी महत्मून होती है। क्योंकि हमारे सुस्थ्ट कहते हैं, जैसे कि ये देश है, हमारा देश है, मुरिश्ट देश है, इसमें सबसे जाला है, महत को देते है रामायन को, तो इसलिए रामायन को महत को देते हुए भी, तुलसी जाजी ने लिखा है, कि जोस्तु मेरे तसिद होई, गणनायक कर वरवदन, कराओं आनूंग्राह सोई, बोधिरा से सोग गुल सदना। तो जिसके सुम्रन मात्र से, जिसके सुम्रन मात्र से, जिसके ध्यान मात्र से हमारे सभीकारिस हो जाते हैं, हमारे जीवन के सब नमंगल दूर हो जाते हैं, हमारे जीवन की जितनी परिशानी हो अपने आपनी दूर हो जाती हैं, जिनके नाम मात्र लेने से ऐसे भगवान दर्पति हैं और ये बड़े सिद्धी दाय गनिश्ची है वैसे वी बड़े ये जो इस्थान है ये बहुत ही चाहतकारिक इस्थान है गजानन आश्रम में देवों के देव महादेव तथा जगजननी माता पारवती की मुर्तियां भी स्थापित है भग्तगन यहां शिवलिंग पर जल चरहा कर भोली नाथ की कृपा प्राप्त करते है वे नमो नमा सिर्धि विनायक नमो नमा ओंगंगण पत्ते नमो नमा सिर्दी विनायक नमो नमा को दंताए नमोरम उपिए नमोरमा को कि दिन ताल्यक नमोरम wow को दंताए नमोरम label को दंताए नमोरमा भगवान गनेश के जेश्ठ भराता कार्तिके भी यहां विराजमान है इनका वाहन मयूर है दक्षिन भारत्वतमुर्समुदाई उन्हें बुरुगन के रूप में पूछते हैं गजानन आश्रम में दत्तात्रई भगवान भगतों पर अपनी कृपादर्ष्टी बरसाने के लिए सदैप उपस्थित है दत्तात्रई में इश्वर और गुरु दोनों रूप समाहित है इसलिए उन्हें परम ब्रम्भमुर्ती, सद्गुरु और श्री गुरुदेवदत भी कहा गया है उन्हें गुरुवज का प्रथम गुरु, योगी और वैज्यानिक मना जाता है उन्हें त्रिदेव का स्वरू भी कहा गया है दत्तात्रई को शेव पंथी, शिव का अवतार और वैश्णव पंथी, विष्णु का अंशावतार मानते है ब्रम्भाजी के मानस पुत्र महर्शी अत्री, इनकी पिता, तथा कर्दम रिशी की कन्या और सांख्य शास्त्र के प्रवक्ता कपिरदेव की बहन सती अदसुया इनकी माता थी यहाँ मान्यता भी है कि शिव कुत्र कार्तिके को दत्तात्रई ने अनेग विद्यायन दी थी रोजबेल में स्थित गणेश मंदिर में काजरत सदस्यों की हमेशा यहीं कोशिश रहती है कि जो भी भक्त यहां आते हैं विशांत वातावरन में अपनी पूजा करें और उन्हें हर प्रकार की सुवधाय प्राप्त हो मंदिर के सचेव श्री आनंद महादू ने संगठन की और से भावी योजनाओं के बारे में में जानकार यां दी यहीं पर मंदिर के आंगन में एक शिवलिंग की स्थापना की जाएगी दिनो दिन भक्तों की बर्ती संख्या को देखते हुए एक भवन के निर्मान का भी प्रावधान किया जा रहा है ताकि यहां पर आयोजित धार्मिक गत्विधियों के दौरान श्रधालूं का स्वाज़त किया जा सके और उन्हें ज्यादा सुविधा प्राप्त हो सकती है समर्पित संकष्टी पूजा का भी यहां भव्य आयोजन होता है देश के कोने कोने से श्रधालू अपनी मनों कामना पूर्ती है तू इस तिर्थ स्थान में अवश्या आते है और पूजा में भाग लेकर अश्टत सिधी नौ निदी के दाता से आशिश प्राप्त कर जाते है अच्छों करता सा देश प्राइवार्य थियू है बस्ते आली शिर्नाला बस्ते आली शिर्नाला नावाद आले गश्पजी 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 ना करीचो भी नवर्गावां प्रेंस पापा मुर्या मंगल मुर्दी मुर्या मी कम बनुरे लो एंवर generations ride मी कम पनल省 उनल्मच नोल्यर मी कम पनल्म कम बनुर keeps your love मा जल्म पनलोंच उल्म कम पनल्मच नोंच बहल्ती बेड़ती बाप्पोर के झराणियनी ही जालती बाप परेड़? हम एलती बाप्प 수log येस, के झरायो आयवा सिफथानि ही जालती बाप्पोर又 येаш, हम आप़ती बाप परेड़? मोर्या, मोर्या, बंगल मुर्थी मोर्या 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 बंगल मुंदी मोर्या मोर्या बंगल मुंदी मोर्या बंगल मुंदी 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 मु मुर्या, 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 विंकल बेंगा, मुर्या, मुर्या, विंकल बेंगा, मुर्या, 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 विंकल बेंगा, मुर्या, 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 विंकल बेंगा, मुर्या, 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 विंकल बेंगा, मुर्या, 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 म आप पूर्या, गुर्यां गुर्णिदलाएक दिफनां गुर्या अत्थिमिना गुर्या, पुर्यां Chili! लोल्या, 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 लोल्या मुर्या, मुर्या, देश्वेजी बापा, मुर्या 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 मोल या, मोल या, र cockpit पॉप्पा ई मेरंम आनन्द फोचे थी खलेव बाली विग्नहरता मंगलकरता गजमुख गजानन के दर्शन मात्र से ही ब्रतधारी के सभी दुख दूर हो जाते हैं। उसे जीवन के बहुतीक सुखों की तापती होती है। यह नववर्ष सभी के लिए मंगलकारी हो। आपके घर, विधिया तथा धनैश्वर्य का भरमार हो। चारों तरफ सुख सम्रिध्धी की व्रिध्धी हो। जन्म के संसकारों से लेकर जिवन की अंतिम यात्रा तक गंगा जल के बीना हर कर्म अधुरा माना जाता है। ऐसी पतीत पावनी गंगा मैया को शत्षत प्रनाम है। इस वक्त हम गंगा यमुना धाम मादाम लूलो रोसबेल में सित है। जहां बहुत ही निर्मल धारा, गंगा के निर्मल धारा बह रही है। हुआ। श्युक्त वुण मंगलम, भूमी मंगलम, उदगा मंगलम, अद्मी मंगलम, अद्मी मंगलम, भायु मंगलम, भायु मंगलम, गगना मंगलम, सूर्य मंगलम, चंद्रा मंगलम, चंद्रा मंगलम, जगत् मंगलम, जीवा मंगलम, जीवा मंगलम, देहा मंगलम, मनो मंगलम, मनो मंगलम, इस만 अहरा मैं आत्मांग लगे का इहा जब को तुमी अउ 만들어े तरह मीत हो इह ऩ। सर्वा मंगलं घबतु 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 स्टाइब थाओब स्टाइब तो बादब। अजय को धिनाश्ट। स्टाइब स्टाइब रड़त। स्टाइब थाओब नहीं कर दो कर दो गंगा मा के दर्शन से ऐसा प्रतीत हो रहा है मानो जद्म जद्मांतर का पाप एक शण में दूर हो जाता है हमारी यात्रा प्रोग्राम यही पर संपन होता है हमें आग्या दीजे धन्यवाद नमस्ते कर दो जद्मांतर कर दो जद्मांतर के दो कर दो कर दो हमारी प्रोग्राम यही नमस्ते अ。